नमस्कार स्वाथियों जय हिंद दोस्तों आज की जो वीडियो है वो भी काफी इंपोर्टेंट होने वाली है लास्ट वाली वीडियो आपने हमारी देखी होगी जो मैंने कल अपलोड करी थी और उसमें आपको बताया था कि किस परकार से जो पेंशन का पोलिसी था जो रिव जरूर देखिए उस वीडियो का लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं ताकि आप उसको चेक कर पाएं तो चलिए आज की वीडियो के पर बात कर लेते हैं लेकिन उससे पहले आपको बताना जाऊंगा अगर आप नए है तो हमारे चैनल को सब्स सकते हैं कि PCDA Accounts यानि Principal Control of Defense Accounts Pension अलावाद की जो वेबसाइट है वो आमने खोली हुई है जो आपकी Pension और आपका जो भी PPO से रिलेटेड जो चीज़े होती है उसकी देखरेक करता है तो इसमें जो न्यूज आई है वो यह है कि दोस्तों आप देख सकते हैं JCO OR Update Till 2021 2020 यानि कि आपके जो PPO है वो अपडेट हो गए है 20 तरिक 20 तरिक को नई अपडेट आई है इसमें कि नए PPO आप यहां से देख पाएंगे तो चली बता देते हैं कि कैसे आपको कैसे चेक करना है सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करेंगे सबसे इस टाइप का आपके परस यह दिखेगा आपको बैक्ट तो आप इसमें देख सकते हैं आपका record office RO code यहां पर लिखा हुआ है RO name लिखा हुआ है total number of cases कितने हुए 100 moto cases कितने हुए ठीक है कितने pending हैं कितने आगे forward किये गए हैं वो सारी चीज़े हैं और last में आप देख सकते है finalized cases है कि कितने final revision हुए हैं तो उस पर जाके आपको चेक करना है अब suppose कीजिए आपकी जो regiment है वो आपका suppose कीजिए गर्नेडियर हो सकती है राजबुताना rifle राजबुताना regiment हो सकती है तो आप उसमें check करने के बाद आपको last में आपको क्लिक करना है यसे मैं यहां पर गर्नेडियर पर कर रहा हूं तो यहां पर आप चेक करेंगे आपका पुराना PPO नंबर आपके पास होना चाहिए पुराना PPO नंबर से आप यहां पे सर्च करेंगे आप देख सकते है original PPO नंबर यह आपका पुराना वाला PPO नंबर होगा इसके respect में आपके सामने नया वाला PPO नंबर लिखा होगा तो आपको अपने पुराने वाले PPO से नये वाला PPO चेक करना है यानि कि देख सकते हैं यह सपोज कि जिए मैं पहला उठाता हूँ S0263-561-986 तो इसका जो PPO होगा नया वाला वो यह होगा 960-198-600-68 तो इसी तरीके से आप चेक कर सकते हैं अपना खुद का PPO अब यह PPO नंबर तो आपको मिल गया अब आगे आपको क्या करना है वो भी मैं बता देता हूँ पहले इसको previous उस पर चलते हैं page पर अब इसवाब नीचे देख रहे होंगे कि नीचे क्या लिखा हूँ है आप वो इस टेटस ऑफ सुवर मोटो रिविजन बिंग डन बाई PCDA after completion of सुवर मोटो revisions remaining cases will be initiated by respective record office revision in remaining cases will be done on receipt of such claims यह है बात पढ़ने वाली कि all these PPPOs यह जो नए PPPO जो जारी हुए है यह DPCC यानि Defense Pension Contact Center ठीक है वहाँ पे handover कर दिये है to respective record office respect जो आपका record office है वहाँ पे DPCC को यह handover कर दिया गया है तो इसके लिए आपको अपने record office से contact करना पड़ेगा तो आप यहाँ से पहले अपना number उठाएंगे new PPPO का उसके बाद आप अपने record office में संपर्क करेंगे एक और news आपको बता दूँ फ्रेंट में चलता है इसके यह देखिए यह जो notification है पहला है notification life certificate के उपर तो इस तो हबड़ तबड़ करने की जूरत नहीं है क्योंकि कुछ लोग सोच रहे होंगे कि जो life certificate है वो सिर्फ नवंबर में ही जमा होगा बिल्कुल नवंबर में ही होता था लेकिन अभी जो है इसकी date बढ़ा दी गई है और दिसंबर तक इसको आगे कर दिया गया है तो बिल्कुल आप वेट कर सकते हैं यह देखे लिखा हुआ है submission of life certificate it has been the experience of this department that the senior prison pensioner the pensioner 80 years and above are facing a lot of difficulties standing in queues while giving the life certificates in November यानि कि यह देखा गया है कि जो हमारी senior pension है 18 साल के उपर वाले उनको काफी दिक्कते होती है वो line में खड़े रहते हैं life certificate के लिए नवंबर में तो इसको considered किया गया है कि इनको कुछ relief प्रोवाइड किया जा सके ठीक है इस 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 देरफोर बिन डिजाड़े वाइड गवर्मेंट that senior prisoner aged 80 years and above allowed to give their life certificate इनको एक अक्टूबर से लेके और 30 नॉम्बर तक किया गया था इसको अभी तक ठीक है लेकिन अब इसको revise किया गया है यह देकि extension of the period of submission of life certificate from October till December पढ़ लेते हैं every central government pensioner has to submit the life certificate that in the month of November ठीक है November में जमा करना होता है क्योंकि अभी COVID-19 pandemic चल रहा है तो इसी की वज़े से जो है central government ने जो decide किया हुई यह किया है कि एक life certificate from 1 November से 31 December तक आप जमा कर सकते हैं ठीक है तो 31 December तक इसकी date जो है वो बढ़ गई है जितना आपके लिए important था वो मैंने आपको बताया बाकी रामायन कहानी बताने की पूरी जरूत नहीं है ठीक है तो जिन लोगोंने अभी तक जमा नहीं किया है और वो सोच रहे हैं कि फटा-फटस को जमा करा दे जाके कभी बाद में जमा ना हो पाए तो शांती से बैठे और अपना आराम से जमा कराएं क्योंकि अभी आप जाएंगे तो कोई ज्यादा फायदा नहीं होगा उससे क्योंकि क्योंकि हो सकता है आपको भीड मिलें वहां पर क्योंकि हो सकता है सब लोग यह सोच रहे हूं कि भीया जमा कराना है जमा कराना है तो आप अगले महीने में जाए फस्ट विक में चले जाए अगले महीने के और अपना लाइफ सर्टिपिकेट अपने बैंक में या पिर जहा इतने भी आपके sources है WhatsApp, Facebook सब पर आप उसको share कीजिए ताकि ज्यादस ज्यादा लोग इसको समझ पाएं देख पाएं तो इसी के साथ वीडियो को ज्यादा लंबा ना खिछते होएं जैहिन भारत